हेलो दोस्तों, जैसा कि हम लोग virtual work पढ़ रहे थे mechanics में, तो अब तक हमने virtual work में यह पांच लेक्चर कंप्लीट कर लिए थे, ये हमारा सिक्स लेक्चर है। तो जैसा कि virtual work में हम लोग ने पिछले लेक्चर में सफिशिएंट पार्ट पढ़ा था, principle of virtual work coplanar forces on a particle में, ठीक है। तो हमने पार्टिकल में पढ़ लिया था कि मतलब सफिशिएंट पार्ट। तो पिछले पिछले लेक्चर में ज़्यादा लेंदी लेक्चर हो गया होने की वजह से हमने सोचा कि इसका अलग से वीडियो बना दिया जाए, क्योंकि पिछला जो लेक्चर था उसमें कुछ प्रॉब्लम भी हो गई थी जिसकी वजह से आगे वीडियो नहीं बन सका, ठीक है। तो फाइनली अब हम लोग आज हम लोग स्टार्ट करेंगे principle of virtual for a system of coplanar forces acting at a different point on a rigid body, ठीक। उससे पहले हम लोग क्या पढ़े थे, ऑन ए पार्टिकल। यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे different point on a rigid body, यानी बॉडी कैसी होगी, रिजिड होगी और डिफरेंट पॉइंट पर पढ़ेंगे। तो रिजिड बॉडी को जैसा कि ठोस होगा, यहाँ पर वहाँ पर केवल पार्टिकल की बात हो रही थी, यहाँ पर हम लोग रिजिड एक पूरे बॉडी की बात करेंगे। तो यहाँ पर अभी दोनों में डिफरेंस क्या है, वहाँ पर पार्टिकल का हम लोग प्रूव किए थे, यहाँ पर डिफरेंस का, तो दोनों में डिफरेंस यही है कि वहाँ पर केवल क्या हो रहा था, डिस्प्लेसमेंट हो रहा था, तो यहाँ पर रोटेशन भी होगा और ट्रांसलेशन भी होगा। अब रोटेशन और ट्रांसलेशन देखो क्या, समझो ध्यान से, पहले पहले समझो, ठीक है। देखो ये कोई बॉडी है, रिजिड बॉडी है, कैसी है बॉडी, रिजिड बॉडी है, ठीक। तो ये बॉडी है तो ये रोटेट भी कर रही है और ट्रांसलेशन भी कर रही है, यानी देखो ये देखो एक होता है कि चल मतलब कि डिस्प्लेसमेंट, यानी ऐसे हो गया, ये डिस्प्लेसमेंट हो गया, ठीक, ये ऑन ए पार्टिकल हो गया। अब यहाँ पर हम लोग को पढ़ना है रोटेशन एंड ट्रांसलेशन, यानी रोटेट करते हुए डिस्प्लेसमेंट ट्रांसलेट करेगी, मतलब रोटेट करते हुए डिस्प्लेसमेंट कवर करेगी, इस तरह से, ठीक। तो आप लोग समझ गए होंगे, Bsc 2nd year के छात्र हैं, ठीक है, आसानी से समझ गए होंगे। तो अब इसमें हम देखते हैं कि रिजिड बॉडी में क्या है। देखिए सेम डिफिनेशन है, जैसा कि ऑन ए पार्टिकल में मैंने पढ़ाया था, the necessary and sufficient condition that a rigid body, यहाँ पर क्या था, पार्टिकल था, यहाँ पर रिजिड बॉडी हो जाएगा, acted upon a coplanar forces. ये पूरा जो कार्यक्रम यानी पूरा जो सिस्टम है किसमें, कोप्लेनर फोर्सेज में। जैसा कि कोप्लेनर फोर्सेज का मैंने एक अलग से लेक्चर बनाया हुआ है, तो आप देख लीजिएगा, उसमें मैंने बताया हुआ है अच्छे से पूरे डिटेल में कोप्लेनर फोर्सेज क्या है, कि इसमें सारे जो चीज़ है क्या है, इक्विलिब्रियम में डिस्कशन कर रहे हैं हम लोग। The necessary and sufficient condition that a rigid body acted upon a coplanar forces to be in equilibrium is that the algebraic sum of the virtual work, VW मतलब virtual work, done by the forces in a small displacement in zero. मैंने फर्स्ट लेक्चर में बोला था कि स्मॉल डिस्प्लेसमेंट, इसमें हमेशा डिस्प्लेसमेंट किसमें आएगा, स्मॉल में, क्योंकि ये virtual work पढ़े यानी आभासी विस्थापन, और आभासी विस्था आभासी वर्क मतलब आभासी कार्य। तो जब आभासी कार्य पढ़े तो उसमें जो हमारा डिस्प्लेसमेंट होगा क्या होगा, आभासी होगा, मतलब हल्का सा होगा जो हमको आभास हो।
तो सेम डिफिनेशन है, जैसा कि पार्टिकल में लिखा है, जहाँ पार्टिकल है वहाँ पर क्या हो जाएगा, रिजिड बॉडी हो जाएगा। तो इसे नोट कर लीजिए। अब हम इसको आपको प्रूव करके दिखाएंगे कि सारे आभासी बलों का मतलब किया गया कार्य कैसे जीरो है। जैसे फर्स्ट फर्स्ट ऑन पार्टिकल में प्रूव किए थे उसी तरह सेम प्रूव करेंगे, बस हल्का सा थोड़ा सा बीच में डिफरेंस डिफरेंस रहेगा। तो पहले इसको नोट कर लीजिए डिफिनेशन को, उसके बाद हम लोग आगे इसका प्रूव करते हैं। तो देखिए इससे ऑन ए पार्टिकल पर हम लोग सेम किए हैं, सेम है मतलब let F I coplanar forces acting a X I Y I coordinate, ठीक है, ऑफ ए रिजिड बॉडी, किसका, रिजिड बॉडी का। Let X I and Y I the resolve parts and F I along O X and O Y respectively, ठीक। तो जरा ध्यान समझिए, ये वाला ऑन ए पार्टिकल पर जैसे मैंने समझाया तो वही तरह सेम है। ये आपका क्या है, बेस है। बेस का क्या मतलब है कि फोर्स क्या है, एफ आई है, मतलब F one, F two, F three, F four and so on. और इसी तरह आपका क्या है, ये कोऑर्डिनेट है एक्स आई और Y I of a rigid body, किसका है, रिजिड बॉडी का कोऑर्डिनेट है। और इसके दो रिजॉल्व पार्ट्स होंगे। रिजॉल्व पार्ट मैंने समझाया था कि जब भी कोऑर्डिनेट बनेंगे वहाँ पर दो रिजॉल्व पार्ट होंगे, एक्स आई वाई वाई। तो जब एफ वन फोर्स लगेगा तो उसका रिजॉल्व पार्ट क्या हो जाएगा, एक्स वन वाई वन। यदि एफ टू फोर्स लगेगा तो उसका रिजॉल्व पार्ट क्या हो जाएगा, एक्स टू और वाई टू। इस तरह से रिजॉल्व पार्ट्स होंगे। और F I along O X and O Y respectively, जो ये आपका फोर्स लगेगा O X and O Y के दिशा में लगेगा, ठीक है। देखिए किस तरह से आपको मैं समझा देता हूँ। ये मेरा क्या है, एक्सिस है, ओके, ये मेरा एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है, ये आपका हो गया रिजिड बॉडी, ठीक, ये आपका क्या हो गया, एक रिजिड बॉडी हो गया। अब ध्यान से देखिए, इससे मान लेते हैं ए, ठीक, इसका कोऑर्डिनेट कितना हो गया, X one Y one, okay, हम इसका कोऑर्डिनेट एक्स वन और वाई वन मान लेते हैं। अब देखिए वही लिखा है कि आपका जो एफ आई फोर्स है किसके दिशा में लगेगा, O X and O Y, यानी ओ एक्स और ओ वाई की दिशा में फोर्स लगेगा, ठीक। ये तो एक बेस हो गया। अब corresponding to small displacement of the body let A dash X one Y one. अब मान लेते हैं कि हमारा ये जो बॉडी है, ये जो बॉडी है, ये जो बॉडी है इस तरह से, ये जो मेरा बॉडी है इस तरह से क्या हो गया, डिस्प्लेस हो गया, मतलब स्मॉल डिस्प्लेसमेंट। कैसा डिस्प्लेसमेंट, स्मॉल डिस्प्लेसमेंट, ठीक। यानी ये बॉडी आ गया मेरा यहाँ पर, पहले यहाँ पर एंगल कितना था, थीटा था, ठीक, थोड़ा सा अच्छा से बना देते हैं, थीटा हो गया, ठीक। अब यहाँ पर स्मॉल डिस्प्लेसमेंट यानी डेल्टा थीटा, ठीक, इसको मिला देते हैं, ये स्मॉल है, जैसा कि फिगर में दिख रहा है कि यह स्मॉल है, ठीक है, क्योंकि हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, वर्चुअल, वर्चुअल मतलब कि आभासी। तो यहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट होगा क्या होगा, बहुत थोड़ा थोड़ा सा हुआ है, तो यहाँ पर इसको क्या, क्या एंगल बना है, डेल्टा थीटा, ठीक। तो इसका जो नया कोऑर्डिनेट होगा, यही ना बोल रहा है let the body small displacement, ये क्या बोल रहा है, क्या हो गया, स्मॉल डिस्प्लेसमेंट किया तो आपका नया क्या मिल गया, एक्स डैश वाई डैश, आपका नया कोऑर्डिनेट क्या मिल गया, यहाँ पर लिख देता हूँ एक्स डैश वाई डैश, ठीक, ये आपका न्यू कोऑर्डिनेट है। बट यहाँ पर एक चीज और लिखा है, जो न्यू पोजीशन है ड्यू टू virtual work का थ्रू एन एंगल, जो कि एंगल बना रहा है, तो एंगल बन रहा है delta theta, and due to virtual translation, यहाँ इसमें क्या हो रहा है, वर्चुअल ट्रांसलेशन भी हो रहा है, डेल्टा ए डेल्टा बी, कौन सा ट्रांसलेशन हो रहा है, डेल्टा ए डेल्टा बी। देखिए किस तरह से यहाँ पर मैंने लिखा हुआ कि जो फोर्स है किस डायरेक्शन में लग रहा है, ओ एक्स और ओ आई की दिशा में। तो देखिए फोर्स आपका कौन सा डायरेक्शन में गया, ओ एक्स और ओ, ओ एक्स की दिशा में और ओ आई की दिशा में। तो ये आपका क्या है, रिजिड बॉडी था, रिजिड बॉडी पहले डिस्प्लेस हो गया यहाँ पर, ये रिजिड बॉडी था आपका, ठीक है, ये रिजिड बॉडी है, तो ये पहले डिस्प्लेस हो गया, डिस्प्लेस होने के बाद इस पर एक फोर्स लगा, किस पर, ओ एक्स दिशा में, तो ओ एक्स दिशा में एक फोर्स लगा तो ये हल्का सा डिस्प्लेस किया, ठीक, उसके बाद ओ आई की दिशा में फोर्स लगा तो हल्का सा ये ऊपर डिस्प्लेस किया, ठीक, तब आपका जो नया कोऑर्डिनेट है यहाँ पर आकर बनेगा एक्स डैश और वाई डैश, ठीक। फिर से मैं समझा देता हूँ, जो चीज़ मैंने फिगर में समझाऊंगा वही चीज़ सेम इसमें लिखा हुआ है, ठीक। इसमें आपका बोला है कि एक मान लेते हैं टू स्मॉल डिस्प्लेसमेंट हो गया, ठीक, आपका जो बॉडी है, जो रिजिड बॉडी है, ये रिजिड बॉडी है, एक्सिस पर मेरा रिजिड बॉडी है, ये हल्का सा स्मॉल डिस्प्लेसमेंट किया यानी डेल्टा थीटा, ठीक, कितना डेल्टा थीटा, फिर न्यू पोजीशन जो हमारा न्यू पोजीशन होगा, न्यू पोजीशन कितना हो जाएगा, एक्स डैश और वाई डैश हो जाएगा, लेकिन उससे पहले क्या होगा कि वर्चुअल ट्रांसलेशन करेगा, यानी आभासी मतलब कि विस्थापन करेगा। मैंने आपको बताया था कि इस तरह से, इस तरह से विस्थापन मतलब कि रोटेशन करते हुए डिस्प्लेसमेंट करेगा। तो इस पर मान लेते हैं कि इसने डिस्प्लेसमेंट किया डेल्टा ए डेल्टा बी, यानी एक्स की दिशा में डेल्टा ए और वाई की दिशा में कितना डेल्टा बी डिस्प्लेसमेंट किया, ठीक। तो वही चीज़ ये लिखा हुआ है कि so and due to virtual translation delta A delta B along the axis, along the axis लिख सकते हैं या along the O X and Y O I axis लिख सकते हैं, ठीक है। चलो मैं लिख देता हूँ O X and O Y axis, ठीक। अब क्लियर हो गया, ठीक है, इसे नोट करिए। अब ये प्रूफ नहीं हुआ है, ठीक है, तब इसको प्रूफ करना है, पहले इतना नोट कर लीजिए, पहले फिगर को समझ लीजिए, ठीक है, इसको पहले नोट करिए।
देखिए बहुत ही सिंपल सा है, इसको देखकर घबराना नहीं है, बहुत ही सिंपल सा है। तीन बार अगर आप दो तीन बार आप प्रैक्टिस करते हो तो आसाम से ऑन ए रिजिड बॉडी कर सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। फार्मूला बेस है, यदि आप मैथ के स्टूडेंट हैं तो आप आसानी से इसको समझ सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। तो मैं इसको पूरा कोशिश करूंगा कि आपको अच्छी तरह से एकदम समझ में आ जाए, ठीक है। पहले इसका देख लेते हैं formula. Virtual work done by F one equal to virtual work done by X one plus virtual work done by Y one, जैसा कि उन्होंने पार्टिकल में ये लिखा गया है। एक्स वन मतलब ये क्या है, virtual done by X one, यानी एक्स वन की दिशा में डिस्प्लेसमेंट और वाई वन की दिशा में डिस्प्लेसमेंट। तो X one into displacement of O X, यानी ओ एक्स की दिशा में डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो हम ध्यान से आप देखेंगे तो मैं इसको आराम से फिर से फिगर बना देता हूँ। यहाँ पर ये आपका ओ है, ये आपका एक्स है, एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है, ठीक है। ये आपका कोई पार्टिकल है, यहाँ पर ये हल्का सा रोटेट किया, रोटेट करने के बाद यहाँ पर मान के लिए थीटा था, फिर जब रोटेट किया तो कितना हो गया, डेल्टा थीटा हो गया, ओके। यहाँ पर इसका हल देखिए, यही चीज़ लिखा है कि डिस्प्लेसमेंट अलोंग ओ एक्स, तो जब इस पर फोर्स लगेगा तो ये डिस्प्लेसमेंट क्या किसमें, एक्स की दिशा में, Y one plus into displacement along O Y, यानी डिस्प्लेसमेंट किसमें किया, वाई ओ वाई की दिशा में, ओके, समझ गए कि नहीं। और कितना डिस्प्लेसमेंट किया ओ एक्स दिशा में, डेल्टा है, और ये कितना डिस्प्लेसमेंट किया, डेल्टा बी, जैसा कि लिखवा चुके हैं हम, ओके। यहाँ तक समझ में आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद अब ध्यान से देखेंगे, अब लिखा है X one X displacement O along O X दिशा में कितना लिखा है, X dash minus X one. अब ये X dash minus X one क्या है, अब मैं बताता हूँ। ये आपका कोऑर्डिनेट कितना था, एक्स वन वाई वन, जो नया कोऑर्डिनेट कितना है, X dash Y dash, okay, ये आपका नया कोऑर्डिनेट है, ठीक है, एक्स डैश वाई डैश। तो आप ध्यान से जब आप देखेंगे, देख रहे हैं ना, एक्स डैश वाई डैश आपका नया कोऑर्डिनेट है और एक्स वन वाई वन आपका जो है पुराना वाला कोऑर्डिनेट था, जब ये डिस्प्लेस डिस्प्लेसमेंट नहीं हुआ था। तो आपका जो नया कोऑर्डिनेट है आप देखेंगे तो यहाँ से पूरा, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी ये पूरा का पूरा कितना हो गया, एक्स डैश हो गया। यहाँ ये पूरा का पूरा कितना हो गया, इसी के पैरेलल है ना ये भाई, ये ये इसी के पैरेलल है ना ये वाला, तो ये पूरा पूरा कितना है, एक्स डैश है, और ये कितना है, ये यहाँ से लेकर, यानी ये छोटा वाला पार्ट एक्स वन है, ये छोटा वाला पार्ट कितना है, सॉरी एक्स वन, ये छोटा वाला पार्ट कितना है एक्स वन, ये पूरा पार्ट कितना है एक्स डैश। हमको चाहिए कितना, इतना, हमको यही वाला पार्ट चाहिए जितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है along displacement along O X, हमको यही इतना पार्ट चाहिए। तो हमको इतना पार्ट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, इतने में से अगर इतना हम घटा दें, यानी ये पूरा लाइन है, इतने में से अगर हम इतना घटा दें तो हमको ये प्राप्त हो जाएगा। Bsc 2nd year छात्र हैं, जैसा क्लास ट्वेल्थ में इस तरह का कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन किए होंगे आप लोगों ने।
तो इतने में से अगर हम इतना घटा दें यानी x dash minus x one करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, डेल्टा ए मिल जाएगा। मिलेगा कि नहीं? X dash minus x one करेंगे तो डेल्टा ए मिलेगा ना, इतने में से इतना घटाएंगे तो आपको डेल्टा ए मिलेगा। ठीक, ये समझ गए होंगे आप, यही समझने का खेल है, बस ये समझ जाएंगे पूरा क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए x dash minus x one delta delta A plus और cos theta plus delta T included है। अब ये कहाँ से आया, ये देखिए, ये ध्यान से देखेंगे तो ये ट्रिंगुलर त्रिभुज त्रिभुज बन रहा है इस तरह से, ठीक है, जो कि मैंने अलग से बनाया हुआ है इसको, इसी चीज़ को। तो दे थीटा प्लस डेल्टा थीटा दोनों मिलाकर, ठीक है, तो मैंने त्रिभुज बनाया हुआ है थीटा प्लस डेल्टा थीटा मिलाकर, तो आपका जो है इस तरह से देखिए त्रिभुज बना हुआ है, ये वाला, ये ये वाला, ओके, कौन वाला, ये वाला, मतलब थीटा प्लस डेल्टा थीटा जो दोनों मिलाकर त्रिभुज बना हुआ है। इधर आपका देखिए ओ आई की दिशा में इसके दो रिजॉल्व पार्ट्स होंगे। रिजॉल्व पार्ट मैंने पढ़ाया था, R sine theta plus delta theta और बेस में हो जाएगा और cos theta plus delta theta, ठीक, ये दो रिजॉल्व पार्ट्स हो गए इसके, आर के, किसके, आर के दो रिजॉल्व पार्ट्स हैं, ठीक। तो वही चीज़ लिखा गया है, x one x dash minus x one कितना है, डेल्टा ए प्लस और कॉस थीटा और डेल्टा थीटा, यानी कि ये किस दिशा में, एक्स की दिशा में, इसके साथ क्या लगेगा, और आर, सॉरी चल नहीं रहा यार, R cos theta plus delta theta, okay, ये समझ गए होंगे। इस तरह से वाई डैश, यहाँ पर कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है, वाई डैश फिर y minus y one, y dash minus y one, यानी इतने में से इतना घटाएंगे तो हमारा बचेगा कितना, डेल्टा बी, यानी पूरे में से वाई डैश में से वाई वन घटाएंगे तो हमारा कितना बचेगा, डेल्टा बी। ये समझ रहे हो ना, जैसे मेरा कोऑर्डिनेट कोई चार पाँच है तो मतलब एक्स के अक्ष की दिशा में कितना चला चार, और वाई अक्ष की दिशा में कितना चला पाँच, यही इसका मतलब होता है। यानी एक्स डैश वाई डैश मतलब एक्स अक्ष की दिशा में, मतलब वाई डैश की दिशा में कितना, ये वाई डैश मतलब इतना पूरा कितना है, वाई डैश है, एक्स डैश का मतलब इतना पूरा कितना है, एक्स डैश है। तो y dash minus y one, y one कितना है आपका, ये छोटा वाला पार्ट, ये छोटा वाला पार्ट, तो y dash minus y one, तो हमारा ये बचेगा डेल्टा बी, तो वही लिखा गया डेल्टा बी, और r sine theta plus delta theta इसका रिजॉल्व पार्ट है ऊपर, जैसा कि मैंने बताया था कि जितने पॉइंट होंगे उतने रिजॉल्व पार्ट्स बनेंगे। तो r sine theta plus delta theta और माइनस जो वाई वन है इसमें इंक्लूडेड है, माइनस एक्स वन इसमें इंक्लूडेड है, ठीक, इतना समझ में आएगा होगा। अब इसका मल्टीप्लाई करते हैं इसमें एक्स वन डेल्टा ए और वाई वन का जब मल्टीप्लाई करेंगे वाई वन डेल्टा बी, तो इन दोनों को एक साथ लिखा गया है यहाँ पर, x one delta A y one delta B, ठीक। अब उसके बाद जब एक्स वन का इसमें इसमें मल्टीप्लाई किया जाए किया जाएगा, उसके बाद वाई वन का इसमें मल्टीप्लाई किया गया है, देख रहे हैं जैसा क्या, उसके नीचे आइए अब x one delta A y one delta B, ये सेम टू सेम लिखा गया है। इसके बाद देखिए, इसके बाद कुछ नहीं किया गया है, एक्स वन और cos theta cos A plus B का फार्मूला लगा दिया गया है, minus x one y one R sine A plus B का फार्मूला लगा दिया गया सेम, जैसा कि आप लोग जानते हैं, इसको कुछ नहीं करना, ये math का कैलकुलेटर है, कैलकुलेट किया गया math की तरह। उसके बाद देखिए ये है कि जैसा कि हम लोग शुरू से ही पढ़ते आ रहे हैं कि since so is small therefore sine delta theta delta theta and cos delta theta one, कि ये सारे सारे डिस्प्लेसमेंट क्या है, स्मॉल है। तो जब स्मॉल है तो साइन डेल्टा थीटा की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, डेल्टा थीटा, और कॉस डेल्टा थीटा की जगह क्या लिख सकते हैं, वन। तो आप ध्यान से देखेंगे तो delta X one plus delta B Y one plus X one R cos theta minus R sine delta theta, यानी आर कॉस थीटा और कॉस डेल्टा थीटा कितना है, वन की इक्वल है, तो यहाँ पर वन दिखा गया है, मतलब कुछ नहीं, मतलब वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो वही बचेगा। उसके बाद minus R sine theta sine delta theta के क्या हो गया, डेल्टा थीटा और minus X one, okay, plus Y one R sine theta cos delta theta, R sine theta और कॉस डेल्टा थीटा कितना हो गया, one plus R cos theta sine delta theta, तो साइन डेल्टा थीटा क्या लिखा गया, डेल्टा थीटा और minus Y one, same to same लिख दिया गया है। ओके, यहाँ तक आप समझ में आ गया होगा। उसके बाद delta A X one plus delta B Y one, ठीक है, delta A X one plus delta B Y one plus X one. अब और कॉस थीटा को एक्स वन लिखा गया है क्यों, और आर साइन थीटा को वाई वन लिखा गया है, ये कैसे मैं बता देता हूँ। देखिए एक्स वन मतलब एक्स वन मतलब ये वाला डिस्टेंस, ये छोटा वाला मैं त्रिभुज बना कर दिखाता हूँ यहाँ पर, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन बड़ा सिंपल सा है, रूल जो जान गया वो आसान होगा, ठीक है। यही है ना, देखिए यही है त्रिभुज, यहाँ पर क्या है एक्स वन वाई वन, यही ना है, ये वाला बनाया है छोटा वाला, और ये एंगल कितना है, थीटा है, तो आपका ये एंगल थीटा में है, है कि नहीं, तो आपका ये कितना है, ये भी आर है, अरे यही डिस्प्लेसमेंट ये आर है तो ये भी कितना है, आर ही है ना, दोनों सेम ही लेंथ के हैं, ध्यान रखिएगा, ये बस ये दोनों सेम ही लेंथ के इस तरह से डिस्प्लेसमेंट हुआ है, तो ये आर है, ये थीटा है, तो ये कितना हो गया, इसके दो रिजॉल्व पार्ट होंगे, आर साइन थीटा और कॉस थीटा, तो और कॉस थीटा यानी ये एक्स वन है इतना पूरा, और आर साइन थीटा मानी ये पूरा कितना है, वाई वन है। ओके, ये समझ गए ना, ये छोटा वाला पार्ट बनाए भाई, समझ गए होगे यार तुम लोग, ठीक है। ये आर कॉस थीटा कितना है, एक्स वन है, ये R sine theta Y one है, ठीक। Bsc 2nd year के हो, पढ़े हो, मतलब ये जान गए होगे, रिजॉल्व पार्ट्स करना सीखे जानते होगे, और नहीं जानते हो तो मेरा फर्स्ट सेकेंड लेक्चर जरूर देखना भाई। उसके बाद देखते हैं आर और कॉस थीटा मैंने प्रूव किया एक्स वन किस तरह से आया, और माइनस आर साइन थीटा मैंने प्रूव किया कि किस तरह से वाई वन आया। उसके बाद इंटू डेल्टा थीटा जो कि इंक्लूडेड है minus X one plus Y Y one और Y R sine theta Y one हो गया, और एक्स वन और कॉस थीटा कितना है, एक्स वन की इक्वल है into delta theta minus Y one, ठीक, इतना मैंने बताया हुआ है। उसके बाद देखिए इतना तक तो पहले समझ में आ गया होगा हमको लगता है, तो पहले इतना नोट कर लीजिए।
तो देखिए इसमें क्या हुआ है, डेल्टा एक डेल्टा एक्स वन, ये डेल्टा बी वाई वन पढ़ लिए थे, ठीक है। यहाँ से आप ध्यान से देखेंगे तो एक्स वन और एक्स वन क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा, और यहाँ से आपका वाई वन वाई वन क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा, ठीक। तो उसके बाद जो हमारा है बचेगा, इसमें फिर अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे जो बचेगा। देखिए delta A X one plus delta B Y one minus small Y one into capital X one, यानी जो कैपिटल एक्स वन है इसके अंदर मल्टीप्लाई हो गया, तो minus small Y one capital X one into delta theta. उसके बाद इस, इस, इस कैपिटल वाई वन का क्या हो जाएगा, स्मॉल एक्स वन में मल्टीप्लाई हो जाएगा इंटू डेल्टा थीटा। दोनों में हम लोग क्या करेंगे, डेल्टा थीटा क्या कर लेंगे, कॉमन कर लेंगे, ठीक। यहाँ पर दोनों में डेल्टा थीटा कॉमन कर लेंगे और ये हमारा पूरा क्या निकल गया, बेस। बेस यानी अब हम यहाँ पर एफ टू पार्टिकल लेंगे तो यही यही आएगा, बस जहाँ पर एक्स वन वाई वन है वहाँ एक्स टू वाई टू हो जाएगा। यदि एफ थ्री लेंगे तो जहाँ पर एक्स वन वाई वन है वहाँ पर एक्स थ्री वाई थ्री हो जाएगा, यानी ये बेस हो जाएगा। तो लेट मान लेंगे कि W be the algebraic sum of virtual work done by other forces. तो जो हमारा जो इन लोगों का जो virtual work का जो सम होगा वही क्या होगा, पूरा हमारा जो अदर फोर्सेज का जो मतलब कि जितने भी अदर फोर्सेज है F one F two F three F four F five, जितने भी अदर फोर्सेज है इनका क्या हो जाएगा, सम हो जाएगा। यहाँ पर सम करने के लिए ध्यान से देखना होगा delta A delta B delta theta क्या है हमारा, कांस्टेंट है, ये तो चेंज होने वाला नहीं है भाई, ठीक है। डेल्टा ए डेल्टा बी क्या है हमारा, कांस्टेंट है, ये तो चेंज होगा नहीं। तो अब तो delta A sigma X one plus delta B sigma Y one plus delta theta sigma, यहाँ पर सिग्मा लिखे नहीं है, sigma X one Y one minus Y one X one, इसे इक्वेशन मार इक्वेशन वन मान लेंगे। जैसा कि ये सब काम किसमें हो रहा है, कोप्लेनर फोर्सेज में हो रहा है। कोप्लेनर फोर्सेज में क्या होता है, वो सारे क्या होते हैं, सिस्टम इज इक्विलिब्रियम में होते हैं कोप्लेनर फोर्सेज के अंदर। ये तो इतना पता नहीं, इतना मैंने सेकेंड लेक्चर में बताया था कि कोप्लेनर फोर्सेज में क्या होते हैं, इक्विलिब्रियम में होते हैं। तो यहाँ पर इक्विलिब्रियम में करने के लिए sigma X one equal to zero into sigma Y one equal to zero, G equal to इतना इतना जीरो, इसको जी दिखाया गया है, sigma X one Y one minus capital Y one small X one equal to zero, ठीक है। तो जब हम इसको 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 जीरो कर देंगे तो इसमें मल्टीप्लाई होगा, इसमें मल्टीप्लाई, इसमें मल्टीप्लाई होगा, तो हमारे किसमें आ जाएगा, जीरो में आ जाएगा। इसको डब्ल्यू के इक्वल कर देंगे तो ठीक है, इसके डब्ल्यू के इक्वल दिखा दीजिए तो हमारा डब्ल्यू किसमें हो जाएगा, जीरो में हो जाएगा। तो इस तरह से हमने प्रूव कर लिया कि virtual work क्या है हमारा, रिजिड बॉडी का क्या है, जीरो है, किसमें, कोप्लेनर फोर्सेस में। ओके, यहाँ तक तो हमको नहीं लगता है कि कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। तो ये नेसेसरी पार्ट था यहाँ पर, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ रहा है कि नहीं, ये चीज़ मैंने पार्टिकल में भी किया था, पार्टिकल में क्या था कि कोप्लेनर फोर्सेज में सभी चीज़ें क्या होती हैं, इक्विलिब्रियम में होती हैं। तो अब इसमें एक पार्ट और करना है, सफिशियंट पार्ट, जैसा कि मैंने पार्टिकल में सफिशियंट पार्ट निकाला था तो उसका भी, इसका भी सफिशियंट पार्ट निकाला जाएगा, लेकिन उसको अगले लेक्चर में निकाला जाएगा, ठीक है।
तो अगले लेक्चर में, क्योंकि ये लेक्चर बहुत बड़ा हो गया है, तो अगले लेक्चर में सफिशिएंट पार्ट निकालते हैं, तो इसको कॉपी पर नोट कर लीजिए और इस फिगर को जरूर बना लीजिए, क्योंकि ये फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है। और घर पर जाकर तीन या चार बार इसको जरूर प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि दो तीन बार प्रैक्टिस करेंगे तभी इसका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ठीक है। ये फिगर अच्छे से बना लीजिएगा, ये वाला फिगर, ठीक है, इसमें कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होगा। उसके बाद ये वाला भी बना लीजिएगा फिगर, उसके बाद ये वाला छोटा वाला भी, ये दोनों फिगर बना लीजिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको मत बनाइएगा, इसको बनाने की ज़रूरत नहीं है, इसको बनाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, ठीक है। इसको, इसको, इसको तीनों को बना लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेंगे आ जाएगा। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।